जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं global conflict. दोस्तों, चाइना के तरफ से इंडिया के साथ टेंशन तो बढ़ाया गया, लेकिन अब चाइना इंडिया का जवाब से काफी ज्यादा घबराया हुआ है। चाइना कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि इंडिया इस तरीके से चाइना को भरपूर जवाब देगा और इस तरीके से डट के खड़ा हो जाएगा कि चाइना के तरफ से इसे काउंटर करना पॉसिबल नहीं हो पाएगा। और दोस्तों, अब सुनने को आ रहा है कि चाइना का डर इतना ज्यादा आगे बढ़ चुका है कि चाइना द्वारा लद्दाख के बाद अब Sikkim से लगे हुए बॉर्डर के नजदीक मतलब चुम्बी वैली में surface-to-air missile का Deploy किया गया है। और दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों को चाइना का ये surface-to-air missile का डिप्लॉयमेंट और किस तरीके से चाइना और कहां कहां पे इसका डिप्लॉयमेंट किया है उसके बारे में बताऊंगा और साथ ही साथ इंडियन Navy का भी एक बहुत बड़ा अचीवमेंट के बारे में वीडियो के आखिरी हिस्से में बताऊंगा। दोस्तों, फॉरेन न्यूज एजेंसी फोर्ब्स की तरफ से हाल ही में सैटेलाइट इमेजों के हवाला देते हुए चाइना का ये मंसूबे का खुलासा किया गया है, जहां पे फोर्ब्स के रिपोर्ट के मुताबिक चाइना द्वारा इंडिया और भूटान से लगे हुए बॉर्डर मतलब ट्राई जंक्शन एरिया में surface-to-air मिसाइलों का डिप्लॉयमेंट किया गया है। ये surface-to-air missile के बारे में खुलासा करते हुए ये भी बताया गया है कि ये मिसाइल असल में चाइनीज HQ-9 missile हो सकता है, जिसे चाइना द्वारा दोकलाम प्लाटू से करीबन 50 किलोमीटर दूर में Deploy किया गया है। दोस्तों, दोकलाम प्लाटू वही एरिया है जहां पे 2017 में इंडिया और चाइना का एक झड़प हो चुका था और चाइना को यहाँ पे मुंह की खाना पड़ा था। दोस्तों, चाइना दोकलाम प्लाटू के नजदीक चुम्बी वैली में अपने surface-to-air missile का Deploy करके ये दर्शा रहा है कि उसे कितना ज्यादा खतरा भारत से है। दोस्तों, चाइना का ये सोचना भी लाजमी है क्योंकि चुम्बी वैली एक ऐसा एरिया है जो आसानी से चाइना के हाथ से निकल सकता है। और दोस्तों, मैप में आप लोग देख सकते हैं कि ये एक ऐसा एरिया है जो चाकू के जैसे इंडिया के क्षेत्र के अंदर घुसा हुआ है और इसके एक तरफ जहां पे Sikkim है तो दूसरा तरफ भूटान है। और इसी एरिया के साथ ही दोकलाम का एरिया भी लगा हुआ है जहां पे 2017 में चाइना को शिकस्त का मजा आया था। ऑलरेडी ब्लैक टॉप हिल में भारत की तरफ से जिस तरीके का कार्रवाई किया गया उससे चाइना भयभीत तो है और अब चाइना को ये भी डर सता रहा है कि ऐसा ही दूसरे एरिया में ना हो और भारत के हाथ में चाइना को अपने जमीन गंवाना ना पड़े। चाइना गलवान वैली और पेंगोंग लेक के उत्तरी क्षेत्र में जो काम करने के लिए आगे बढ़ा था, अब वही टैक्टिक्स चाइना के ऊपर हावी पड़ रहा है, क्योंकि इंडो china border में ऐसे बहुत सारा रीजन है जहां पे चाइना इतना ज्यादा कमजोर है कि भारत आसानी से घुस के चाइना के एरिया को सीज कर सकता है। ऐसे ही एक एरिया है चुम्बी वैली। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए यह भी बता दूं कि चाइना के हर एक हरकतों के ऊपर नजर रखने के लिए इंडिया भी काफी पैनी नजर से चाइना के ऊपर नजर रखा हुआ है और इंडिया के तरफ से अपने Navy के P eight I maritime surveillance एयरक्राफ्टों का भी इस्तेमाल किया जा रहा है ताकि चाइना के हर एक हरकतों के ऊपर नजर रखा जा पाए। चाइना किसी भी तरीके का रोड कंस्ट्रक्शन करे या फिर एयर स्ट्रिपों को लंबा करे, चाइना का हर एक हरकत भारत के सैटेलाइट और सर्वेलेंस एयरक्राफ्टों के नजर में आ रहा है और चाइना का ये मिसाइल का डिप्लॉयमेंट भी ऑलरेडी भारत के नजर में आ चुका है। दोस्तों, इसके अलावा माना यह भी जा रहा है कि भारत की तरफ से जो राफेल एयरक्राफ्टों के सेकंड बैचों को वेस्ट बंगाल के हसीमारा बेस में Deploy किया जाएगा और जिसका इस्तेमाल नॉर्थ ईस्ट और Sikkim से लगे हुए चाइनीज बॉर्डरों में किया जाएगा, उससे भी घबरा के चाइना के तरफ से ये डिप्लॉयमेंट किया जा रहा है। चाइना का जो HQ-9 missile है वो असल में S-300 missile का एक चाइनीज सस्ता कॉपी है, जो करीब करीब 200 किलोमीटर तक मार कर सकता है। और दोस्तों HQ-9 मिसाइलों का दोकलाम प्लाटू से सिर्फ 50 किलोमीटर दूर में Deploy करने का ये भी इरादा हो सकता है कि चाइना अब दूसरे एरिया में भी भारत के खिलाफ अपने जमावड़ा बढ़ा रहा है। पर ऑलरेडी चाइना को इस एरिया में एक बार शिकस्त खाना पड़ा और जहां पे चाइना थोड़ा बहुत मजबूत था, मतलब लद्दाख के रीजन में, वहां पे भी हाल ही में चाइना को जिस तरीके से शिकस्त खाना पड़ा, इससे तो ऑलरेडी ये साबित हो चुका है कि चाइना चाहे जो भी करे शिकस्त उसका नसीब में है। और दोस्तों इसके अलावा चाइना की तरफ से HQ-9 मिसाइलों को लेकर जो डींगे हाका जाता है उसमें अब तक चाइना को कोई सफलता तो नहीं मिला, जबकि इससे ज्यादा कैपेबल मिसाइलों को भी राफेल एयरक्राफ्टों के द्वारा शिकस्त दिया जा चुका है। फोर्ब्स के रिपोर्ट के मुताबिक चाइना खाली चुम्बी वैली के दोकलाम प्लाटू के नजदीक अपना जमावड़ा नहीं बढ़ा रहा है, बल्कि Sikkim का जो नकुला और दोकला पास है उसके नजदीक भी अपना जमावड़ा बढ़ा रहा है। नकुला और दोकला पास के भी 50 किलोमीटर के डिस्टेंस में चाइना का एक्टिविटी नजर आया है, जबकि रिपोर्टों में यह भी बताया जा रहा है कि भारत भी चाइना के हर एक एक्टिविटी को काउंटर करने के लिए भरपूर प्रस्तुत है। इंडिया के द्वारा नॉर्थ ईस्ट के बहुत सारे एरिया में हाल ही में रोड, ब्रिज और टनल्स का निर्माण किया जा चुका है, जबकि बहुत सारे एयर स्ट्रिप और एयर बेसेस का भी मरम्मती करने के अलावा इसे लंबा भी बनाया गया है। इंडिया द्वारा इन एरिया में चाइना का काउंटर करने के लिए सुखोई थर्टी एमकेआई और मिग ट्वेंटी नाइन जैसे एयरक्राफ्टों के अलावा स्वदेशी निर्मित आकाश surface-to-air missile और quick reaction surface to air missile जैसे अत्याधुनिक हथियारों का भी डिप्लॉयमेंट किया गया है, जबकि इस रीजन में माना जाता है कि इंडियन आर्मी चाइना से कई गुना ज्यादा मजबूत है। दोस्तों अब चलिए बात करते हैं इंडियन Navy के नया अचीवमेंट के बारे में, और ये अचीवमेंट है इंडियन Navy का सबमरीन फ्लीट को लेके। आप सब लोगों को पता ही होगा कि इंडिया के पास सबमरीनों का संख्या बहुत कम है और इसे बढ़ाने के लिए इंडियन Navy द्वारा भरपूर प्रयास भी किया जा रहा है। और इस दरमियान इंडिया को जो स्वदेशी सबमरीन में सफलता हासिल हुआ था उसमें और एक अचीवमेंट जल्द ही इंडियन Navy में जुड़ जाएगा। दोस्तों मैं इंडिया के पहला nuclear ballistic missile submarine Arihant class submarine के बारे में बताऊंगा, जिसमें से सबसे पहले सबमरीन इंडियन Navy में शामिल होने के बाद अब इसका दूसरा सबमरीन मतलब INS Arighat भी जल्दी इंडियन Navy में शामिल हो जाएगा। फिलहाल INS Arighat का सी ट्रायल चल रहा है और माना जा रहा है कि December महीने तक इंडियन Navy में INS Arighat operationally active duty के लिए शामिल हो जाएगा। 2017 में ही इस सबमरीन को बहुत ही खुफिया तरीके से समुद्र में लॉन्च किया गया था और उस सेरेमनी के बारे में भी पब्लिक को ज्यादा जानकारी नहीं दिया गया। और INS Arighat में यह भी बताया जा रहा है कि INS Arihant के तुलना में ज्यादा कैपेबिलिटीज होगा और इसमें काफी ज्यादा अपग्रेडेशन भी किया गया है। फिलहाल मीडिया रिपोर्टों में जो बताया जा रहा है उसके मुताबिक इंडिया को जल्द ही चाइना के खिलाफ एक बढ़ोतरी मिलेगा और इंडिया के जो परमाणु ट्रायड है उसमें भी काफी बढ़ोतरी मिलेगा। INS Arighat को इंडियन Navy के लिए एटीवी मतलब एडवांस टेक्नोलॉजी वेसल प्रोजेक्ट के तहत ही निर्माण किया गया है और इसे फिलहाल इंडिया के विशाखापत्तनम में स्थित हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड के मदद से ही बनाया जा रहा है। दोस्तों परमाणु शक्ति से लैस इस सबमरीन के पास असीमित समय तक समुद्र के अंदर रहने का ताकत है और ये समुद्र के अंदर एक बार जाने के बाद इंसान के क्षमता के ऊपर डिपेंड करता है कि ये कितना समय तक समुद्र के अंदर रहेगा। इवन न्यूक्लियर पावर के सबमरीन होने के वजह से ये ज्यादा समय तक पानी के नीचे भी रह सकता है और एक बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीन होने के वजह से long-range के बैलिस्टिक मिसाइलों को भी फायर कर सकता है। दोस्तों पहले सबमरीन मतलब INS Arihant को लेकर इंडिया को जो सफलता मिला था उसे अर्जन करने के लिए कई साल का समय लगा था, जबकि INS Arighat जल्द से जल्द तैयार होकर इंडियन Navy में शामिल हो रहा है। इस सबमरीन में ज्यादा मिसाइल पावर और ज्यादा हमला करने का ताकत भी होगा। और दोस्तों, ये आकार और वजन में भी INS Arihant से बड़ा और भारी भरकम है। पब्लिक फोरम में अवेलेबल डेटा के मुताबिक इस सबमरीन में छह इक्कीस इंच के टॉर्पीडो रखने का जगह है, जबकि इसके अलावा इसमें बारह के फिफ्टीन मिसाइल या चार के फोर सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइलों को रखा जा सकता है। और दोस्तों, रेंज के मामले में एक के fifteen Sagarika submarine launch ballistic missile का रेंज करीबन साढ़े सात सौ किलोमीटर है, जबकि के फोर मिसाइल का रेंज करीब करीब साढ़े तीन हजार किलोमीटर है। और इस मिसाइल से साउथ चाइना सी के अंदर खड़े होकर इन सबमरीनों के द्वारा चाइना के किसी भी शहर को टारगेट किया जा सकता है। फिलहाल अरिहंत क्लास के नाम पे टोटल चार सबमरीनों का कंस्ट्रक्शन किया जाएगा, जिनमें से पहला है INS Arihant और दूसरा INS Arighat के बाद तीसरे सबमरीन का नाम एस फोर और चौथे का एस फोर स्टार रखा गया है। दोस्तों, तीसरा और चौथा जो सबमरीन है ये आकार में और थोड़ा बड़ा और क्षमता में भी और थोड़ा ज्यादा पावरफुल होगा, जबकि इन सबमरीनों में बारह के जगह में चौबीस के फिफ्टीन मिसाइल और चार की जगह में आठ के फोर मिसाइलों को लगाया जा सकेगा। इंडियन Navy द्वारा अरिहंत क्लास सबमरीन में सक्सेस होने के बाद एक बड़े आकार का एस फाइव क्लास सबमरीन के ऊपर भी काम किया जा रहा है और ये भी एक तरीके का nuclear power ballistic missile submarine होगा, जिसमें के फाइव और के सिक्स नामक intercontinental range submarine launch ballistic मिसाइलों को लगाया जाएगा, जबकि इस एक्सपीरियंस का इस्तेमाल करके ही इंडिया द्वारा अपना खुद का indigenous nuclear power attack submarine के ऊपर भी काम किया जाएगा। तो दोस्तों, इंडिया अब जिस तरीके से आगे बढ़ रहा है, इससे आने वाले कुछ सालों के अंदर इंडिया के पास इतना इंडिजीनियस टेक्नोलॉजी हो जाएगा कि अपने इंडिजीनियस टेक्नोलॉजी के बलबूते पे ही चाइना को आसानी से काउंटर कर पाएगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।